Hello everyone, welcome back to my channel. आज की रेसिपी है paplet fish curry, बहुत ही टेस्टी है। चलिए देखते हैं रेसिपी। रेसिपी को आखिर तक ज़रूर देखिए, बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। ये papletfish है, इसे मैंने क्लीन करके अच्छी तरह से कट कर लिया है और इसमें मैंने कुछ मसाले ऐड कर दिए हैं। मिर्ची, धनिया, हल्दी, नमक, बस ये तीन चार मसाले हैं। इसे लगा के और इस तरह से इसमें बीच में कट भी कर लिया है ताकि मसाले इसमें अंदर अच्छी तरह भर जाए। दो चम्मच तेल में हल्का सी फ्राई करके निकाल लेंगे। बस अब फ़िश को सेपरेट प्लेट में निकाल लेना है। मैंने मसाले के लिए एक प्याज लिया है। पहले प्याज ग्राइंड कर लेंगे, फिर ये मसाला है मिर्ची, कोतमीर की डंठल है, अदरक, लहसुन, थोड़ा खोपरा और टमाटर और थोड़ा सी खोपड़ी पत्ता। इसे सेपरेट ग्राइंड कर लेना है। सेम ऑयल में राई, दाना मेथी, अक्खी लाल मिर्च का तड़का लगाएंगे। फिर इसमें ग्राइंड की हुई प्याज भी ऐड कर देंगे और उसे अच्छी तरह भून लेना है दो से तीन मिनट तक। प्याज अच्छी तरह भून चुकी है। अब इसमें पिसा हुआ मसाला ऐड करेंगे। टमाटर, मिर्ची, कोतमीर का, अदरक, लहसुन जो हमने पीस के रखा था, और उसे भी अच्छी तरह पाँच मिनट तक भून लेना है मीडियम फ्लेम पे। और थोड़ा सा पानी ऐड करके भून लेना है अच्छी तरह से। साथ ही पाउडर मसाला भी ऐड करेंगे। लाल मिर्च, काश्मीरी मिर्च, धनिया पाउडर, हल्दी, ये सब मैंने पाउडर मसाले लिए हैं और गरम मसाला भी है। आप इसे पॉज करके देख सकते हो। ये मैंने ग्राइंड करके गरम मसाला एक चम्मच इसमें भी ऐड किया है। ये देखिए मसाला अब अच्छी तरह से भून चुका है। अभी इसमें फ्राई की हुई फ़िश भी ऐड कर देंगे और उसे एक दो बार हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें मैंने आधा से एक ग्लास तक पानी ऐड किया है। आप जितना ग्रेवी रखना चाहो वो आप अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस तरह से, ताकि फ़िश टूटे नहीं। और मीडियम फ्लेम पर दस से पंद्रह मिनट तक कुक करेंगे। ये देखिए बस ग्रेवी बनके तैयार हो गई है, मच्छी करी बनके तैयार हो गई है। बहुत ही अच्छी खुशबू आती है गरम मसालों की। चॉप की हुई कोतमीर से गार्निश करेंगे और आप राइस या चपाती के साथ इसे सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। आपको रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, Like, शेयर करना मत भूलिए। Thank you for watching.